Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने one of the most important science का लेक्चर वीडियो मैं लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं सिक्स्थ स्टैंडर्ड के लिए, जो हमने स्टार्ट कर दिया है दोस्तों साइंस के लिए चैप्टर नंबर फाइव, जिसका नाम है substances in surrounding and their states and their properties. तो आज हम इस चैप्टर का लेकर आ गए हैं लेक्चर नंबर टू, जो कि अगेन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर वीडियो होने वाला है। तो दोस्तों आपको बता दूं और याद दिलाना चाहूंगा कि लेक्चर नंबर वन, ये जो चैप्टर है दोस्तों, ये किस बारे में है? ये चैप्टर है स्टेट्स ऑफ मैटर के बारे में। जैसे हमने आपको प्रीवियस लेक्चर में पढ़ाया था कि there are three states of matter, solid, liquid and gas. यानी सॉलिड जो कड़क चीज होता है उसको सॉलिड बोलते हैं, जो पानी जैसा चीज होता है कोई भी हो वो लिक्विड होता है, और जो गैस होता है हवा, जितने भी चीजें की गैस होते हैं, ठीक है ना, कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन, बहुत सारे गैस होते हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, गैस बोलते हैं, ठीक है। ये तीन चीज हमने एक्सप्लेन किया था। Change of state of matter भी आपको पढ़ाया था, जैसे कि आपको पता ही है कि उसमें हमने देखा था कि हाँ कैसे हम लोग सॉलिड को अगर हीट करेंगे तो लिक्विड बन जाता है, लिक्विड को हीट करेंगे तो गैस बन जाता है, और वही गैस को कूल करेंगे तो लिक्विड बन जाता है, और लिक्विड को कूल करेंगे तो क्या बन जाता है, सॉलिड बन जाता है। ये आइस का एग्जांपल, बर्फ का एग्जांपल मैंने दिया था। उम्मीद करता हूं आपने लेक्चर नंबर वन हमारा देखा है, नहीं देखा है तो जाके देख लेना, बहुत छोटा सा वीडियो है, बहुत मजा आएगा पढ़ने में, जाके जरूर देखना। आज हमारा लेक्चर नंबर टू है, इसमें हम लोग बात करेंगे कि जो हम लोग हीट वगैरह की बात करते हैं या फिर जो चीज की बात करते हैं उसके लिए एक वर्ड है जिसको हम लोग बोलते हैं टेम्परेचर। जैसे आपको याद भी होगा या फिर आपने ये वर्ड सुना भी होगा। टेम्परेचर का मतलब क्या होता है कि जब हम लोग बात करते हैं हीटिंग, ठीक है ना, जब हम लोग बात करते हैं हीटिंग या फिर हम जब बात करते हैं कूलिंग, तो ये इनडायरेक्टली रिलेट करता है टेम्परेचर को। क्यों? क्योंकि हीट करने का मतलब क्या होता है, टेम्परेचर को इंक्रीज करना। हीट देने का मतलब क्या होता है, टेम्परेचर को बढ़ाना। जैसे कि हम क्या करते हैं ना कि चाय बनाते हैं, हमारे घर में रोज मम्मी चाय बनाती है या फिर हम भी बनाते हैं, कभी-कभी मैं भी बना लेता हूँ, आप भी बनाते होंगे, चाय बनाते हैं, मैगी बनाते हैं, ठीक है। तो जब हम लोग उसको गैस के ऊपर रखते हैं, ठीक है ना, गैस स्टोव लाइट करते हैं बर्नर को और गैस जला के हम लोग उसके ऊपर रखते हैं और वो चाय या फिर मैगी जो भी है खाना वाना बनाने की कोशिश करते हैं, तो वो हम इनडायरेक्टली क्या कर रहे हैं, वो फायर के थ्रू, जो आग है नीचे, वो आग के थ्रू क्या कर रहे हैं, हीट सप्लाई कर रहे हैं। और वो हीट सप्लाई होने की वजह से क्या हो रहा है, जो उसका टेम्परेचर है दोस्तों, वो क्या हो रहा है, टेम्परेचर उसका बढ़ रहा है, ठीक है। टेम्परेचर क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। मतलब इन शॉर्ट हम लोग क्या बोल सकते हैं कि जो हीटिंग होता है, हीटिंग में टेम्परेचर क्या होता है, इंक्रीज होता है, ठीक है। हीटिंग में टेम्परेचर इंक्रीज होता है, किसमें होता है, हीटिंग में, ठीक है ना। जब हम उसको गर्म कर रहे हैं तो गर्म करने में क्या होता है, हीटिंग में टेम्परेचर इंक्रीज होता है। लेकिन वही उल्टा अगर मैं बात करूं, ठीक है, उल्टा अगर मैं बात करूं, मैं कूलिंग की अगर मैं बात करूं, ठीक है, तो कूलिंग में क्या हो जाएगा, कूलिंग में जो टेम्परेचर होता है वो ड्रॉप होता है, यानी नीचे आता है, मतलब टेम्परेचर डिक्रीजेस। यानी जब भी हम लोग बात करते हैं कि मुझे इस चीज को ठंडा करना है तो हम क्या करते हैं, उसको रेफ्रिजरेटर में डाल देते हैं, फ्रीजर में डाल देते हैं, तो क्या होता है, उसका जो टेम्परेचर होगा वो धीरे धीरे कम आने लगता है। अब ये जो मैं बात कर रहा हूं टेम्परेचर बढ़ना, ये टेम्परेचर डिक्रीज करना, ये हमें देख के पता चलेगा क्या नहीं? हम बोलेंगे ना, जैसे कि हम क्या करेंगे ना, पतीले के गैस के ऊपर पतीला रख दिया, उसके ऊपर पानी गर्म कर रहा हूँ, तो मुझे इतना पता चला है कि वो गर्म हो रहा है, लेकिन कितना गर्म हो रहा है, टेम्परेचर कितना बढ़ रहा है, वो पता चलेगा क्या? नहीं पता चलेगा। मैंने फ्रीजर में डाल दिया, कोई चीज़ को ठंडा कर रहा हूँ, अब वो कितना ठंडा है यार वो पता चलेगा क्या मुझे? नहीं पता चलेगा। तो इसके लिए जो हमारे साइंटिस्ट थे, जो फिजिसिस्ट थे, यानी जो फिजिक्स के बारे में पढ़ाई करते हैं, साइंस के बारे में जो पढ़ाई करते हैं और बुक्स वगैरह लिखते हैं, ये लोग बहुत सोचे और सोचने के बाद उन्होंने एक डिसाइड किया कि क्यों ना हम एक ऐसी चीज को इन्वेंट कर दे जो ये टेम्परेचर्स को, यानी हीट हो रहा है कि कूल हो रहा है कि नॉर्मल टेम्परेचर है, टेम्परेचर्स को क्या कर सके, डिटेक्ट कर सके और इसका एक रीडिंग बता सके, मतलब उसका एक वैल्यू बता सके। तो वो चीज का उन्होंने इन्वेंशन किया और उसका नाम रख दिया दोस्तों थर्मोमीटर। ये नाम तो आपने सुना ही होगा, इसका नाम क्या रख दिया? थर्मामीटर। अब उन्होंने सोचा यार कुछ तो करना पड़ेगा ना, क्योंकि यार हमें पता ही नहीं चलेगा कि कौन कितना टेम्परेचर पे है। तो टेम्परेचर के लिए उन्होंने क्या बनाया, थर्मामीटर बनाया। और थर्मामीटर जैसा कि आप जानते होंगे, बहुत सारे थर्मामीटर आपने देखे होंगे, बहुत सारे टाइप के थर्मामीटर होते हैं। जैसे कि एक होता है क्लिनिकल थर्मामीटर। क्लिनिकल मतलब क्या होता है, जैसे कि आप बीमार जब पड़ते हो तो डॉक्टर के पास कहाँ जाते हो, डॉक्टर के पास जब जाते हो तो क्या करता है वो, एक थर्मामीटर निकालता है कांच का, देखा होगा आपने थर्मामीटर, ठीक है, बोलने की जरूरत नहीं क्या होता है थर्मामीटर, डायग्राम देख लेना। अगर आपको ऐसा लगता है कि थर्मामीटर आपने नहीं देखा है तो गूगल पे सर्च करना थर्मामीटर क्या होता है, उसका फोटो आ जाएगा। बहुत सिंपल है, आप लोग वीडियोस देख रहे हो मतलब गूगल भी तो चला ही लोगे, इंटरनेट चला लोगे, ठीक है, ढूंढ लेना। तो क्लिनिकल थर्मामीटर हमारे मुंह पे डालते हैं वो लोग, या फिर हमारे जो अंडर आर्म्स होते हैं यहाँ पे ऐसा दबा के रखते हैं, करेक्ट है, किया है ऐसा। तो वो क्या करता है, थर्मामीटर के अंदर क्या होता है, मर्क्यूरी होता है। क्या कौन सा एलिमेंट होता है, मोस्टली थर्मामीटर के अंदर मर्क्यूरी होता है। ये मैं बात कर रहा हूं नॉर्मल थर्मामीटर की, मैं मैं डिजिटल की बात नहीं कर रहा हूं, मैं डिजिटल के बारे में बता बात करने वाला हूं, टेंशन मत लो। लेकिन अभी फिलहाल में मैं क्लिनिकल थर्मामीटर की बात कर रहा हूं, या फिर मैं लैबोरेटरी, ठीक है, लैबोरेटरी के अंदर, यानी जो कंपनीज वगैरह होती है, इंडस्ट्रीज होती है, जो केमिकल फैक्ट्रीज होती है, उसमें भी लैबोरेटरी होते हैं। आपके लैब में भी होगा, लैबोरेटरी में भी होगा, स्कूल कॉलेजेस में भी लैब होते हैं, साइंस लैब होता है, उसमें होगा। तो उसमें कौन सा एलिमेंट होता है, मर्क्यूरी होता है, जो टेम्परेचर के वजह से, सॉरी, जो हीटिंग के वजह से, या फिर आ, बोलते हैं ना हम लोग टेम्परेचर की वजह से डिफ्लेक्ट करता है, ऊपर नीचे होता रहता है। तो अगर मर्क्यूरी को टेम्परेचर मिला, मतलब ज्यादा टेम्परेचर मिला, हीटिंग वाला टेम्परेचर मिला, तो वो ऊपर चढ़ जाता है, तो वो रीडिंग बता देगा कितना ऊपर हुआ कितना नीचे हुआ डिग्रीज में, ठीक है ना। टेम्परेचर थर्मामीटर हमें डिग्री में बताता है, डिग्री सेल्सियस में बताता है। लेकिन इसका और भी यूनिट होते हैं, केल्विन भी होता है या फिर फ़ारेनहाइट भी होता है, लेकिन इसके बारे में हम लोग कभी और पढ़ेंगे, क्योंकि आप लोग बहुत छोटे हो, अभी सिक्स स्टैंडर्ड में हो, तो ज्यादातर आपको पता होना चाहिए डिग्री सेल्सियस। तो हमें ज्यादातर यही बोला जाता है। और मैं आपको बता दूं कि हमारी ह्यूमन बॉडी का जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है वो होता है थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस, मतलब हमारा जो शरीर है उसका टेम्परेचर थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस होता है, ठीक है। और वही 37 से जब बढ़ जाता है 38, 39 पहुंच गया तो हमें बुखार हो जाता है, समझ लो। तो डॉक्टर के पास हम जाते हैं, डॉक्टर क्या बोलता है, आपको 102 डिग्री बुखार है। तो वो 102 डिग्री सेल्सियस नहीं बोलता है, वो बात कर रहा होता है फ़ारेनहाइट की। याद रखना, डॉक्टर के पास जब हम जाते हैं, जो क्लिनिकल थर्मामीटर की बात कर रहा हूं, उसमें फ़ारेनहाइट में मेजर किया जाता है। लेकिन जो साइंस है और फिजिक्स है उसके हिसाब से अगर बात करें, सबसे ज्यादा यूज होता है डिग्री सेल्सियस नॉर्मल तौर पर, ठीक है। ये चीज आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो इतना तो आपको समझ में आ गया होगा कि थर्मामीटर क्या होता है। थर्मामीटर एक ऐसा डिवाइस है जो टेम्परेचर को मेजर करता है कि कितना हीट हो रहा है, तो उसमें बता देगा, समझ लो कितना डिग्री हो रहा है, दस डिग्री है, बीस डिग्री है, तीस डिग्री है, कितना है। कोई मैं बोलूंगा एक गर्म, एक उबलता हुआ पानी है समझ लो, अब उबलता उबलता हुआ पानी में डाल दिया मैंने थर्मामीटर, तो थोड़ा दो दस सेकंड तक छोड़ दो, फिर उसमें पता चलेगा कि हाँ कितना डिग्री सेल्सियस तक गर्म हुआ, ठीक है। एक फ्रीजर है, उसमें मैंने बर्फ निकाला, उसके ऊपर थर्मामीटर थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया, तो मुझे पता चलेगा कि ये कितना है, ठंडा पानी हो गया कितना है, कोई भी चीज़ है उसमें कितना टेम्परेचर है, तो वो हमें किससे पता चलेगा, थर्मामीटर के हेल्प से पता चलेगा। और इसीलिए ये थर्मामीटर का आविष्कार किया गया था, इसको बनाया गया था ताकि आपको हम बता सके या फिर कोई भी चीज़ का टेम्परेचर को मेजर किया जा सके कि ये कितना गर्म है या फिर कितना ठंडा है, एग्जैक्टली उसका टेम्परेचर कितना है, ये हमें पता लगा सके, और इसी इसीलिए थर्मामीटर का आविष्कार किया गया। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं। तो ऐसे कई सारे एग्जाम्पल्स हैं, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर बात करूं, जैसे कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसका टेम्परेचर हमें दिया हुआ है, जैसे कि फ्रीजिंग वाटर है, एकदम ठंडा बर्फ जैसा पानी है तो उसका टेम्परेचर होगा जीरो डिग्री सेल्सियस, याद रखना। क्या होगा, ठंडे पानी का एकदम ठंडा मतलब चिल्ड वाटर, एकदम बर्फ जैसा पानी जो है वो उसका टेम्परेचर कितना होता है, जीरो डिग्री सेल्सियस होता है। उबलता हुआ पानी बॉइलिंग वाटर, उसका टेम्परेचर कितना होता है, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस होता है दोस्तों। मतलब उबलता हुआ पानी जो आपका रहता है ना, जो आप गर्म करते हो बबल्स आने लगते हैं, तो वो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस होता है। हवा जो होता है, ठंडी ठंडी रातों में जो हवा चलती है उसका पंद्रह डिग्री से कम टेम्परेचर होता है। गर्मी में थर्टी फाइव डिग्री से ज़्यादा, अभी देखो गर्मी इतना पड़ रहा है, थर्टी फाइव फोर्टी, कहीं कहीं भी तो फोर्टी फाइव भी चला गया, इतना गर्मी हो रहा है, ठीक है। जो हमारा फ्रिज होता है, फ्रिज के अंदर टेम्परेचर पांच डिग्री होता है, ठीक है ना। और जो फ्रीजर होता है जहां पे बर्फ जमता है वो लगभग माइनस एटीन तक जा सकता है, सोचो जीरो से भी कम बर्फ बन जाते हैं उसमें, माइनस एटीन तक जा सकता है। और हमारा बॉडी का टेम्परेचर ऑलरेडी मैंने बताया थर्टी सेवन डिग्री, मतलब ये सब चीजें जो है वो होती है। अब ये तो टेम्परेचर का खेल आपको समझ में आ गया कि यार हीटिंग क्या होता है, कूलिंग क्या होता है, टेम्परेचर का खेल क्या है और थर्मामीटर से हम कैसे मेजर कर सकते हैं, ये सब चीज़ आपको पता चल गया। लेकिन अभी दो और फंडामेंटल टॉपिक्स है जो आज इस वीडियो के थ्रू मुझे कवर करना है, जो कि दोस्तों बॉइलिंग एंड फ्रीजिंग। ये दोनों होता क्या है, कैसे परफॉर्म होता है, ये सभी चीज़ बताऊंगा। ये वीडियो को एंड तक देखते रहना, छोड़ के मत जाना, ध्यान लगा के देखना, ठीक है। ओके, अब मैं इसको रफ कर रहा हूं फिलहाल में, ध्यान से देखना, ठीक है बच्चों। और उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारा जो सिक्स स्टैंडर्ड का हमने आपके लिए स्टार्ट किया है, प्लीज़ आप लोग मुझे अच्छा रिस्पांस देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो अगर आपको हमारा पढ़ाने का तरीका अच्छा लग रहा है और आपको हेल्पफुल हो रहा है और आपको ऐसा लग रहा है कि आप विदाउट ट्यूशन भी हमारे सिर्फ वीडियोस देख के भी बहुत अच्छे मार्क्स निकाल सकते हो, तो डेफिनेटली अपने दोस्तों के साथ वीडियोस को जितना हो सके शेयर करना, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि हर बच्चों तक हमारा एजुकेशन पहुँचे फ्री ऑफ कॉस्ट, ताकि हर बच्चा अपने लाइफ में कुछ ना कुछ अच्छा नॉलेज ले पाए और अपने लाइफ में कुछ अच्छा रिजल्ट लेकर आए और अपने लाइफ में कुछ अच्छा इंसान भी बन पाए, ठीक है। तो चलो हम बात करेंगे दो टॉपिक की। सबसे पहला मैं बात करूंगा बॉइलिंग। तो ये बॉइलिंग का मतलब क्या होता है, उबाल आना। उबालते हैं ना हम लोग, कोई भी पानी को गर्म करना, उबालना, ठीक है। अब बेसिकली क्या होता है कि हम कोई भी चीज़ को गर्म जब करते हैं, खासकर पानी की अगर मैं बात करूँ तो वाटर जो होता है ना, वाटर, इसको हम एक टोप में ले लो, एक एक्सपेरिमेंट कर सकते हो आप लोग भी अगर आपके घर में टेम्परेचर है। हाँ, टेम्परेचर के खेल में मैंने एक चीज़ नहीं बताया, मैंने क्लिनिकल थर्मामीटर बताया, लेकिन एक और चीज़ और डिजिटल थर्मामीटर मेरे दिमाग से उतर गया। लेकिन डिजिटल थर्मामीटर क्या होता है, डिजिटल थर्मामीटर में जो भी टेम्परेचर आता है वो डिजिटली पता चलता है, उसमें मर्क्यूरी वगैरह नहीं होता है, उसमें डिजिटली लिख के आता है। तो नॉर्मली क्या होता है, जब कोविड का बहुत सारा टाइम चल रहा था तो मैंने अपने घर पर लेके आया था डिजिटल थर्मामीटर कि अगर किसी को भी बुखार आया तो सिंपली क्या करो, वो थर्मामीटर को लो और उसको यहाँ पे अंडर आर्म्स में लगा लो और थोड़े टाइम के बाद वो बीप करेगा, साउंड करेगा, पीप पीप ऐसा साउंड करेगा। वो साउंड जैसे होगा तो आप निकाल के चेक करो कि कितना टेम्परेचर है, तो लगभग आपको पता चल जाएगा कि हाँ मुझे इतना डिग्री फ़ारेनहाइट का टेम्परेचर है, वो फ़ारेनहाइट में बताता है बेसिकली, ठीक है। तो ये बहुत अच्छी बात है, वो आप कर सकते हो। क्लिनिकल थर्मामीटर, मतलब डिजिटल थर्मामीटर बहुत महंगा में 300-400 में मिलता है, तो आप लाना चाहोगे तो ला सकते हो, और घर में होना चाहिए मेरे हिसाब से, ताकि आप लोग टेम्परेचर खुद से ही मेजर कर सको, डॉक्टर के पास जाने की जरूरत ना पड़े, ठीक है। चलो अब मैं बात करूँ पानी की, तो पानी को अगर हम एक पतीला लेके उसको गैस के ऊपर गर्म करते हैं, बहुत गर्म करते हैं और बबल्स आने लगते हैं, उसमें से धुआं आने लगेगा, वेपर्स आने लगेगा, तो समझ जाना पानी जो है वो क्या हो गया है, वाटर जो है बॉयल हो चुका है। और जैसे मैंने अभी आपको ऑलरेडी बताया कि पानी का बॉइलिंग टेम्परेचर कितना है, 100 डिग्री, मतलब पानी जो होगा, समझ लो अगर मैं पानी लेता हूँ नॉर्मल तौर पे पानी का टेम्परेचर ज़्यादा नहीं होता है, 20 डिग्री 25 डिग्री ऐसा होता है, ठीक है, नॉर्मल तौर पे पानी का टेम्परेचर। लेकिन हम जब उसको पतीली में रखते हैं, कोई टोप में रख रहे हैं, कोई भी वेसल में उसको गर्म करने के लिए गैस के ऊपर रख रहे हैं, तो धीरे धीरे उसका टेम्परेचर क्या होने लगता है, इंक्रीज होने लगता है। एंड धीरे धीरे जैसे ही वो टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो वो पहुंचेगा, समझ लो 35 पे, 50 पहुंचेगा, 60 पहुंचेगा, ऐसे करते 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 कहाँ तक चले जाएगा, 100 डिग्री सेल्सियस तक चलेगा। और जैसे ही 100 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाएगा तो उसमें से हल्का हल्का धुआं उठने लगेगा, वेपर्स उठने लगेंगे। एंड जैसे ही वेपर्स उठ, उठने लगे तो आप समझ जाना कि आपका जो पानी होगा वो बॉयल होना शुरू हो गया है, बॉयल हो चुका है, ऐसा तरीके से आप पता चल जाएगा। और जो टेम्परेचर होगा दोस्तों, जो टेम्परेचर पे पानी बॉयल हो रहा है उसको हम लोग बोलते हैं बॉइलिंग पॉइंट। क्या बोलते हैं दोस्तों, बॉइलिंग पॉइंट बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं उसको, बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर बोलते हैं। और नॉर्मली जो पानी का बॉइलिंग होता है ना, बॉइलिंग ऑफ वाटर, पानी 100 डिग्री पे बॉइल हो गया तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, बॉइलिंग ऑफ वाटर, पानी बॉइल हो चुका है। और वही बॉइलिंग ऑफ वाटर को एक और नाम से जाना जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं एब्यूलेशन। क्या बोलते हैं, एब्यूलेशन, ठीक है। ये चीज याद रखना, कभी-कभी एग्जाम में पूछता है कि एक्सप्लेन एब्यूलेशन, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि एब्यूलेशन का मतलब क्या है। एब्यूलेशन का मतलब होता है बॉइलिंग ऑफ वाटर, यानी पानी का उबलना। पानी कैसे उबलता है, कोई एग्जांपल लेके एक्सप्लेन कर दो कि मैंने यार इतना पानी लिया, मैंने डाल दिया गैस के ऊपर एंड धीरे धीरे वो गर्म हुआ एंड जैसे ही वो 100 डिग्री पे पहुंच गया तो पानी बॉयल होना स्टार्ट हो गया, और वही चीज को बॉइलिंग ऑफ वाटर बोलते हैं या फिर एब्यूलेशन बोलते हैं। और जो टेम्परेचर पे बॉइलिंग हुआ वो टेम्परेचर को बोलते हैं बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर। क्या है बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर, 100 डिग्री सेल्सियस है बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर, मतलब इस टेम्परेचर में पानी जो है वो बॉयल होता है। क्लियर है, बहुत अच्छे समझ में आ गया। अब जो दूसरा टॉपिक है, जो हमारा दूसरा टॉपिक है वो है फ्रीजिंग। अब इसका उल्टा एक और चीज लो, सुन लो, ये बॉइलिंग जो है अभी फ्रीजिंग में स्टार्ट करूंगा, लेकिन फ्रीजिंग स्टार्ट होने से पहले एक और चीज बता दूं। अभी पानी बॉयल हो चुका है, ठीक है, मतलब 100 डिग्री पे पहुंच चुका है, लेकिन मुझे इसको ठंडा भी करना है, तो मैं क्या करूंगा, इसको कूल डाउन करूंगा, कूल करूंगा। तो कूल कैसे कर सकते हैं, फ्रिज में डाल दो, फ्रीजर हो गया, बहुत सारी चीजें हैं कूलिंग करने के लिए। जब मैं कूलिंग करूंगा तो क्या हो जाता है, इसका टेम्परेचर जो होता है वो धीरे धीरे ड्रॉप होने लगता है। मतलब पहले 100 डिग्री पे था, अब धीरे धीरे ड्रॉप होगा, समझ लो 50 पे आया, 40 पे आया, फिर चले जाएगा 30 पे, एंड ऐसे करते करते ड्रॉप होते होते एक टाइम पे आएगा कि वो जीरो डिग्री पे आ जाएगा, एंड जैसे ही जीरो डिग्री पे आएगा वो क्या बन जाएगा, आइस बन जाएगा।
और ये सब चीज़ ऑलरेडी आपको पता ही है, ठीक है। तो इसको कंडेंसेशन बोलते हैं, यानी कि अगर पानी को हम कूलिंग कर रहे हैं, जैसे हम लोग हीटिंग किया तो बॉइलिंग हो गया, वैसे पानी को कूलिंग कर रहे हैं तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, कंडेंसेशन प्रोसेस। कंडेंसेशन मतलब कूलिंग करना, एक तरीके से ठंडा करना। ये चीज़ आप चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है, समझ में आ गया। अब आखिरी टॉपिक है आज के इस लेक्चर का, आज के लेक्चर का आखिरी टॉपिक है जो कि है फ्रीजिंग। तो फ्रीजिंग क्या होता है इसको भी समझ लो दोस्तों, बहुत मजा आएगा आपको, ठीक है, ताकि आपको कोई भी परेशानी और डाउट ना रहे, तो इसको ध्यान से सुन लेना आप लोग, ठीक है। इसको रफ कर रहा हूं, समझ में आ गया होगा आप लोग को। चलो अभी अगले टॉपिक पे जाते हैं जो कि है दोस्तों फ्रीजिंग। फ्रीजिंग मतलब क्या होता है, फ्रीज करना, मतलब एकदम बर्फ जमा देना, ठंडा कर देना, ठीक है ना। चलो ध्यान लगा के देखना। तो हमारा टॉपिक है फ्रीजिंग। तो फ्रीजिंग का मतलब क्या है, बेसिकली अगर मैं बात करूं फ्रीजिंग की, ठीक है, क्या होता है, जैसे कि मैंने बोला कि पानी जो होता है नॉर्मल तौर पे 20 से 25 डिग्री सेल्सियस तक रहता है। नॉर्मल तौर पे आप घर पे लो कोई भी एक मग्गा में या फिर जो भी आप जिसमें बर्तन में पानी रखते होंगे, ठीक है ना, नॉर्मल फ्रिज की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, नॉर्मल आप अगर बाहर पानी रखते होंगे, वो हांडी होता है, हांडी में भर के रखते हैं, मटके में भर के रखते हैं, मटके का तो टेम्परेचर कम मिलेगा लेकिन हांडी वगैरह में नॉर्मल रहता है। तो 20 से 25 समझ लो नॉर्मल पानी होता है। लेकिन अगर मुझे इसको ठंडा करना है तो मैं क्या करूंगा, इसके टेम्परेचर को मैं ड्रॉप करने की कोशिश करूंगा, यानी ये 25 डिग्री है, इसको मैं लाने की कोशिश करूंगा किस पे, और कम और कम लाने की कोशिश करूंगा। और अभी अभी हमने डिस्कस किया था कि जब पानी होता है, पानी को मुझे एक्सट्रीम लेवल पर ठंडा करना है, तो जब वो ठंडा हो जाता है तो वो क्या बन जाता है, बर्फ बन जाता है। और बर्फ कब बनता है, वो जीरो डिग्री सेल्सियस पे बर्फ बनता है, या फिर उसके नीचे भी जाना चाहिए, जीरो या फिर जीरो के नीचे जाना चाहिए। तो उसके लिए मुझे यहां पे टेम्परेचर को 25 डिग्री से लेके 0 डिग्री तक लेके आना पड़ेगा। और उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, कुछ ऐसे चीजों का इस्तेमाल करना पड़ेगा जो उस चीज के लिए बना है, जैसे कि फ्रिज हो गया, रेफ्रिजरेटर हो गया, या फिर बहुत सारे ऐसे आर्टिफिशियल, अ, कूलिंग एजेंट आ गए हैं जो, अ, डालते ही वो चीजें एकदम सडन ठंडी हो जाती है, जैसे लिक्विड नाइट्रोजन वगैरह होता है। तो वो अभी तो आपके लिए बहुत हाईफाई लेवल का बात हो गया, लेकिन आप समझ जाओ, ठीक है। तो यही प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, फ्रीजिंग बोलते हैं, यानी कि जमा देना, ठंडा कर देना, कूलिंग करना इन शॉर्ट, ठीक है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, फ्रीजिंग करना, यानी कि टेम्परेचर धीरे धीरे ठंडा होता जाएगा, 25 से 20 आएगा ठंडा होगा, 20 से 15 होगा और कूलर होगा, कूलर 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 करते करते यानी ठंडा होते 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 एक टाइम आएगा कि वो जीरो पे पहुंच जाएगा और जीरो से भी माइनस में जा सकता है, माइनस टेन, माइनस ट्वेंटी, ठीक है ना, इस प्रकार से भी वो जा सकता है। तो जितना माइनस में जाएगा उतना ज़्यादा बर्फ़ और स्ट्रांग होते जाएगा। जैसे बाहर की कंट्रीज वगैरह होते हैं जहाँ पे बर्फबारी होती है ना, कभी-कभी माइनस में टेम्परेचर चले जाते हैं, minus ten, minus twenty, minus thirty, minus forty degree तक टेम्परेचर फॉल हो जाता है कि एक इंसान वहाँ पे खड़ा हो जाए ना और पानी जो है ना, पानी उसको ऐसा फेंके हवा में ना तो वो तुरंत ये बन जाएगा, मतलब स्नो बन जाएगा, इतना स्ट्रॉन्ग ठंडी हो जाती है वहाँ पे। तो इसी चीज़ को हम लोग क्या बोलते हैं, फ्रीजिंग पॉइंट बोलते हैं। और हमारा जो फ्रिज होता है ना नॉर्मली, उसमें बर्फ जो बनता है वो जीरो डिग्री से बनना स्टार्ट हो जाता है, लेकिन माइनस एटीन डिग्री तक हमारे फ्रीजर होते हैं। जो घर पे जो फ्रिज होता है ना, उसमें जो फ्रीजर होता है, जो आइस जमाता है, उसमें माइनस एटीन डिग्री तक टेम्परेचर जा सकता है। वहाँ पे जो चीज़ें हैं वो उतनी ठंडी हो सकती है। इसके लिए आइसक्रीम या फिर आइस क्यूब्स वगैरह वहाँ पे सर्वाइव कर पाते हैं, ठीक है। यही सब चीज़ें आपको तो बस ध्यान में रखनी है। और फ्रीजिंग का मतलब भी यही होता है कि the temperature at which freezing, जो फ्रीजिंग होता है ना, the temperature at which water becomes cool and becomes ice, तो किस पे होता है वो जीरो डिग्री पे होता है। तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, फ्रीजिंग पॉइंट बोलेंगे। क्या बोलेंगे, फ्रीजिंग पॉइंट। मतलब यही टेम्परेचर पे पानी जो है वो बर्फ बन जाता है, इसीलिए इसको क्या कहते हैं, फ्रीजिंग पॉइंट बोलते हैं। और ये पूरे प्रोसेस को बोलते हैं फ्रीजिंग ऑफ वाटर, ठीक है। समझ में आ गया, बहुत सिंपल सा फंडा था। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा। तो इसी के साथ दोस्तों आज का लेक्चर मैं समाप्त करता हूं। उम्मीद करता हूं कि हमारे वीडियोस आपको बहुत हेल्पफुल रहे होंगे। बहुत शॉर्ट वीडियोस रहता है हमारे, और 10 से 15 मिनट में हम आपको इतना नॉलेज देते हैं, और बाकी कोई भी लाइक बोलते हैं ना वेस्ट ऑफ टाइम वाली बातें नहीं कर रहे हैं। हमारे रिकॉर्डेड वीडियोस इतने बेहतरीन होते हैं कि आप जो चीज़ एक घंटे दो घंटे में सीखोगे, हम आपको पंद्रह से बीस मिनट में सिखा के खत्म कर देते हैं, और इतना नॉलेज प्रोवाइड कर देते हैं कि आपको हर चीज़ का कंसेप्चुअल नॉलेज मिल जाता है, ठीक है। तो इसके साथ आज का वीडियो मैं समाप्त करूंगा, लेकिन ट्रस्ट मी लेक्चर नंबर टू हुआ है आज, लेक्चर नंबर थ्री भी आएगा जिसमें और भी बेहतरीन चीजें जो है इस चैप्टर के अंदर वो हम आपको पढ़ाएंगे। बस थोड़ा सा इंतजार और लेक्चर नंबर थ्री फटाफट मिल जाएगा। तो बने रहना हमारे साथ, वीडियोस आपको मिलती रहेगी, चेकआउट करते रहना हमारे चैनल, चैनल के ऊपर कि कौन कौन से वीडियोस आ चुके हैं अब तक। तो प्लीज आप लोग मुझे कमेंट करके बताना कि ये वीडियो आपको कैसा लगा है, अपनी राय और सजेशंस हमें जरूर से कमेंट करना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना एंड अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर करना। हम जो मेहनत कर रहे हैं दोस्तों, तो ये मुहिम को, ये जो मेहनत है ना दोस्तों वीडियोस के थ्रू, ये अपने दोस्तों के साथ प्लीज शेयर कीजिए, अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को वीडियो शेयर कर देना। फर्स्ट टाइम आया हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोगों को नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.